हेलो गाइस यार कैसे हो सब लोग यार, TITANIUM GAMER के नए एंड फ्रेश वीडियो में आप सब लोगों का स्वागत है। तो गाइस ये आज का ये वीडियो बेसिकली गाइस यहाँ पे आप लोगों के कंट्रोल के ऊपर मैं यहाँ पे बनाने वाला हूँ कि किस तरीके से कंट्रोल काम करती है और आपके लिए कौन सा बेस्ट होगा। आपको इस वीडियो में पूरा अच्छे तरीके से मैं यहाँ पे पूरा कंप्लीटली समझाने वाला हूँ कि किस तरीके से आपके कंट्रोल आपकी हेल्प करेगी गेम खेलने में और कौन सा कंट्रोल आपके लिए बेस्ट होगा। तो वीडियो को गाइस एंड तक जरूर देखना। तो चलिए गाइस वीडियो को शुरू करते हैं। तो गाइस यहाँ पे सबसे पहले हम आ जाते हैं गाइस कंट्रोल के ऊपर। तो गाइस यहाँ पे कंट्रोल पे आ, कंट्रोल पे गाइस तीन यहाँ पे गाइस एम प्रिसिक्शन पे जाते हैं। तो यहाँ पे गाइस आप लोगों को तीन यहाँ पे कंट्रोल एम प्रिसिक्शन आप लोगों को देखने को मिलते हैं, default, precise and scope and full control. तो गाइस ये तीनों किस तरीके से काम करते हैं इनके ऊपर एक फुल्ली मैंने वीडियो बना रखी है, अगर आप फुल तरीके से समझना चाहते हो एंड अगर आप लोग गाइस शॉर्ट में समझना चाहते हो तो ये इस वीडियो के अंदर मैं बता दूंगा गाइस, ठीक है। तो यहाँ पे default, precise and full control इस तरीके से काम करती है। आप अगर डिफॉल्ट मारोगे किसी बंदे को तो डायरेक्ट वो उसकी बॉडी शॉट को गाइस पकड़ लेगा गाइस। जहां पे भी बंदा रहेगा उस पर आप डायरेक्ट उसकी तरफ एम, एम करना है और आपको फायर करना है, डायरेक्ट उसकी बॉडी पे शॉट लगेगा, उसकी दिशा में डायरेक्ट, मतलब उसकी बॉडी पे भी नहीं करना आपको, उसकी साइड में एम कर, एम करके फायर करना रहता है और आपको डायरेक्ट वो बॉडी पकड़ लेगा गाइस, ठीक है। तो ये काम रहता है डिफॉल्ट का। एंड गाइस मैं डिफॉल्ट पे ही खेलता हूँ, डिफॉल्ट मेरे को one of the best control लगता है। एंड प्रिसाइज पे भी आप खेल सकते हो गाइस, काफी प्लेयर जो यहाँ पे प्रिसाइज पे भी खेलते हैं। प्रिसाइज का मतलब ये होता है गाइस, जब आप स्कोप ऑन करोगे तो उसके बाद में आपका जो एम है वो आपको खुद से सेट करना पड़ेगा, डायरेक्ट किसी की बॉडी नहीं पकड़ेगा आप। अगर आप कहीं पे भी फायर करोगे तो आप वहीं पे जाएगा, अगर आप बंदे के हेड पे फायर करोगे तो उसको हेडशॉट लगेगा, बॉडी पे नहीं आएगा। जबकि डिफॉल्ट में ऐसा नहीं है, अगर डिफॉल्ट में आप लोग हेड पे भी फायर करते हो तो भी वो बॉडी पे नीचे आ जाता है गाइस, क्योंकि वो डिफॉल्ट है। इसलिए डिफॉल्ट मतलब काफी ज्यादा हेल्पफुल भी है, प्लस उसके थोड़े बहुत वो डिसएडवांटेज भी है जो कि प्रिसाइज में नहीं है, बट प्रिसाइज में आपको बहुत ज्यादा प्रैक्टिस की जरूरत है। मैंने एक फुल वीडियो बनाई जैसा कि मैंने आपको कहा था, आप जाकर देख सकते हो। और फुल कंट्रोल तो गाइस इस गेम के लिए बना ही नहीं है। अगर आप फुल कंट्रोल करते हो तो आपके एम को जो है यहाँ पे कभी भी बॉडी और हेड पकड़ेगा ही नहीं। अगर आप आ, मारोगे तो आपको खुद से एम करना पड़ेगा, उस बंदे के ऊपर, हेड के ऊपर एम करना पड़ेगा, तभी आपको जो हेडशॉट लगेगा। और क्लोज फाइट और लॉन्ग फाइट दोनों में इसकी यहाँ पे प्रॉब्लम ही प्रॉब्लम है। अगर कोई ज्यादा मूवमेंट वाला बंदा है तो फुल कंट्रोल वाले की एल लगाई। तो मैं यहाँ पे गाइस आप लोगों को कहना चाहता हूँ, आप लोग सबसे बेटर जो कंट्रोल है वो है डिफॉल्ट। आप यहाँ पे डिफॉल्ट ही चूज करिए गाइस, ठीक है। अब हम चल लेते हैं अपने सेकंड कंट्रोल के ऊपर, जो कि अपना लेफ्ट फायर बटन। यार आपको किस पे रखना चाहिए, कौन सा आपके ज्यादा हेल्पफुल रहेगा लेफ्ट फायर बटन की। तो यहाँ पे गाइस ऑलवेज एंड इसको स्कोप ओनली दोनों में से किस पे रखना चाहिए। तो मैं यहाँ पे आज गाइस पहले तो हम कस्टम मोड में चल लेते हैं और आपको बता देते हैं ये क्या है। तो ये वाला जो बटन है गाइस, ये है लेफ्ट फायर बटन। ये वाला जो बटन है, ये वाला बटन आपको हमेशा दिखने के लिए आप ऑलवेज पे रखें एंड स्कोप इन करने के बाद में दिखने के लिए ये वाला आप स्कोप इन पे रख सकते हो। तो मेरा यहाँ पे गाइस आप लोगों को सजेशन रहेगा आप ऑलवेज पे रखें, क्योंकि ये बटन रहेगा तो आपको फायरिंग का एक और सोर्सेज मिलेगा। जब आप इधर से मूव करोगे तो उस बटन से आप जो यहाँ पे फायर कर सकते हो। ये प्रो प्लेयर्स के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है गाइस। तो ये गाइस यहाँ पे सारे प्रो प्लेयर्स यूज करते हैं, तो आप लोग भी गाइस इसको ऑलवेज रखें, ये आपकी बहुत ज्यादा यहाँ पे हेल्प कर सकता है गाइस, ठीक है। तो यहाँ पे गाइस अब हम अगली बात पे चल लेते हैं। तो अगला गाइस यहाँ पे कंट्रोल अपना क्विक वेपन स्विच, जो कि अपना थर्ड आप लोग देख सकते हो क्विक वेपन स्विच। तो ये आपको ऑन रखना है या ऑफ रखना है, ऑन रखना है या ऑफ रखना है। तो ये आपको मैं क्विक वेपन स्विच आपको यहाँ पे कस्टम मोड में चल के बता देता हूँ। तो यहाँ पे गाइस आपको क्विक वेपन स्विच जो गाइस यहाँ पे एक तो ये वाली है गाइस, यहाँ पे डायरेक्ट आप गन पे हाथ क्लिक करके जो यहाँ पे गाइस गन है जो यहाँ पे चेंज करनी पड़ती है, जो कि काफी दूर है गाइस। काफी दूर रखने से गाइस आपका जो मतलब कई कई बंदों का हाथ जल्दी वहां पे पहुंच जाती है, कई कई बंदों की नहीं पहुंचती है। तो यहाँ पे क्विक वेपन स्विच आप लोग गाइस यहाँ पे नीचे से भी यहाँ पे वेपन आपको स्विच कर सकते हो गाइस, ठीक है। तो आप गाइस इस बटन को बड़ा छोटा आप कर दीजिए और आपको गाइस एक सेकेंड यार, तो गाइस यहाँ पे ये वाला बटन को आप छोटा या बड़ा कर सकते हो, जिसकी वजह से आप यहाँ पे साइज इसकी एडजस्ट कर लीजिए। और ये वाला बटन फायरिंग बटन के आपके पास में ही है, जस्ट पास में, जस्ट ये फायरिंग बटन है इसके जस्ट पास में, तो इसकी वजह से आपकी हेल्प क्या होगी कि आप जल्द से जल्द आपकी गन को जो यहाँ पे एक्सचेंज कर लोगे जब आपकी एमओ खत्म होगी। तो ये वाले बटन को यूज करना मेरे लिए, मैं तो बोल रहा हूँ कि आपके लिए बहुत ज्यादा एक अच्छी चीज है गाइस, तो इसको आप जरूर से ऑन रखें। क्विक रीलोड गाइस सेम उसी तरीके से काम करता है आपके नीचे क्विक रीलोड। ये किस तरीके से काम करता है कि आप गाइस हम कस्टम मोड में चल लेते हैं और ये वाला जो नीचे वाला जो गाइस क्विक रीलोड ये वाला बटन है जहाँ पे मैगजीन बनी हुई है, ये वाले बटन को गाइस आप अपने हिसाब से सेट कर सकते हो कहीं पे भी, लाइक यहाँ पे सेट कर सकते हो कहीं पे भी। इस बटन से क्या होगा, जब फायरिंग करते करते तुरंत अगर आपकी एमओ खत्म हो गई, आप फायर कर रहे हो ना, आपकी एमओ खत्म हो गई तो आप तुरंत गाइस इस पे क्लिक करते हैं आपकी गन रीलोड हो जाएगी। आपको यहाँ पे ऊपर गन के ऊपर क्लिक नहीं करना पड़ेगा, आप नीचे छोटा से बटन पे क्लिक करके तुरंत ही आपकी गन को जो रीलोड कर सकते हो, जो कि एक प्रो प्लेयर्स के लिए सारे बंदों के लिए बहुत ही ज्यादा जरूरी चीज है, क्योंकि इससे आपके एक एक दो दो सेकंड आपके लिए गेम के अंदर बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रहती है। जैसे कि आप लोगों को पता होगी एक दो सेकंड के अंदर ही कई कई बंदे मार देते हैं, तो आपके लिए बहुत ज्यादा जरूरी है यह वाली गाइस करना, तो इसको भी आप ऑन रखें। अब ए डब्ल्यू एम स्नाइपिंग जो गाइस अपना अगला सेटिंग है, A W M sniping. A W M sniping आपको कहां पे रखनी है, नॉर्मल रखनी है या होल्ड टू फायर रखनी है? ये भी बहुत बंदों के लिए बड़ी वाली टेढ़ी चीज है कि नॉर्मल रखनी है होल्ड टू फायर रखनी है। इसका आपको मैं सीधा सीधा बता देता हूं। अगर गाइस आप नॉर्मल रखते हो तो जब आप फायर बटन पे जो बटन होता है फायर वाला उस पर आप क्लिक करोगे ना तो डायरेक्ट इसको इन नहीं होगा। मतलब डायरेक्ट का मतलब आप फायर पे क्लिक करोगे ना तो अगर आप होल्ड टू फायर रखते हो आप मान लो अगर आप आपने होल्ड टू फायर के लिए, अब अगर आप फायर बटन पे क्लिक किए हो, फायर बटन पे क्लिक करते ही डायरेक्ट स्कोप ऑन हो जाएगा। आपको स्कोप ऑन का जो बटन होता है उस पर क्लिक नहीं करना पड़ेगा, जैसे आप फायर पे क्लिक करोगे तो स्कोप इन डायरेक्ट फ्री में साथ में हो जाएगा। तो ये काफी बंदों के लिए तो वो है कि डायरेक्ट स्कोप इन हो जाएगा तो बंदे के साइड सही पे एम नहीं हो और वो साइड में गोली चल जाए। तो, तो नॉर्मल स्नाइपिंग में ये है कि आपका स्कोप इन नहीं होगा, डायरेक्ट नॉर्मल आप कोई भी गन चलाओगे वैसे चल जाएगी। बट नॉर्मल स्नाइपिंग करने के लिए आपको कस्टम मोड में गाइस यहाँ पे जो यहाँ पे लगी हुई है, जहाँ पे ये प्लस का मार्क है, यहाँ पे आपको बीच के अंदर गाइस एक डॉट लगा लेना अपने मार्कर या पेन या, या फिर आप ये वाला किट्टी का जो इमोट है इसको भी आप यहाँ पे लगा सकते हो, क्योंकि वहाँ पे उसका डॉट जो गोला बन के नहीं आता है ए डब्ल्यू एम का। तो गाइस यहाँ पे मैं, मैं तो आपको प्रीफर करूंगा गाइस होल्ड टू फायर का, क्योंकि आपका स्कोप इन हो जाएगा तो आपको बंदे जो आप पे जल्दी से दिख जाएंगे, आप उनको मार सकते हो सही से एम लगा के। तो मैं यहाँ पे होल्ड टू फायर रखता हूँ। और इसमें गाइस एक और फायदा है कि आपकी गन रीलोड नहीं लेती, अगर आप थोड़ा सा भी ध्यान रखोगे तो आपकी गन रीलोड नहीं लेगी, थोड़ा सा मतलब थोड़ा सा ध्यान रखना आपकी गन रीलोड नहीं लेगी, मतलब गन मतलब ए डब्ल्यू एम, ठीक है। तो ये आपके लिए यहाँ पे ज्यादा फायदेमंद रहेगा, तो आपको होल्ड टू फायर यहाँ पे रखनी है गाइस, ठीक है। व्हीकल कंट्रोल को यहाँ पे guys one hundred and two hundred guys इनका मैं आपको बता देता हूँ। वन हंड्रेड का मतलब गाइस आप लोगों ने बहुत सारे गेम्स जो खेले होंगे जो कि चार बटन से व्हीकल को कंट्रोल करते हैं, मतलब ए, दो बटन होगी जिनसे रेस अप डाउन होगी एंड दो बटन होगी जिनसे रेस मतलब जो होगी मूव होगा, इधर मूव करना है उधर मूव करना, ठीक है। और यहाँ पे ये, ये होगा जो गाइस अभी मैंने बताया जो ये टू हंड्रेड में काम करेगा, मतलब चार बटन आएंगे टू हंड्रेड के अंदर। अगर आप वन हंड्रेड के अंदर रखते हो तो वन हंड्रेड के अंदर आपको एक ऐसा गोला दिया जाएगा, ये वाला एम है ना, ये वाला एम आपको यहाँ पे दिया जाएगा गाइस, ये वाला। तो गाइस आप इससे आगे पीछे लेफ्ट राइट एक ही एक ही हाथ से कर सकते हो गाइस। तो मैं आपको यहाँ पे प्रीफर करूंगा टू हंड्रेड, क्योंकि टू हंड्रेड में आपका टू हंड्रेड में आपका कंट्रोल जो व्हीकल का बढ़िया रहेगा। वन हंड्रेड में आप कंट्रोल तो एक ही हाथ से कर सकते हो, बट आपका व्हीकल का कंट्रोल जो इतना ज्यादा बढ़िया नहीं रहेगा गाइस, ठीक है। तो इन गेम टिप आपको डिफॉल्ट या सिंप्लीफाइड कौन सी रखनी है, तो गाइस डिफॉल्ट एंड सिंप्लीफाइड में आप लोगों को सीधा सीधा बता देता हूँ। अगर आप डिफॉल्ट रखते हो तो आपका जो सेफ जोन की वार्निंग आती है एंड और भी जो गेम की जो अंदर बताते कुछ लाइक आपको in game like safe zone की जो वार्निंग आती है वो यहाँ पे बताएगी लाइक, ठीक है। रीसेट बटन के ऊपर यहाँ पे आपको आपको बताएगा आपका सेफ जोन श्रिंक होने वाला है, ठीक है, पूरा वार्निंग के साथ में यहाँ पे बताएगा ये आपको डिफॉल्ट के अंदर। और अगर आप सिंप्लीफाइड रखते हो तो आपको यहाँ पे जो आपकी ये दिशा दिख रही है तो इसके साइड में आपके अलाइव बंदे दिख रहे हैं, इसके साइड में इधर लिखा रहेगा safe zone warning, safe zone is shrinking, ठीक है। तो आपको बिल्कुल छोटा सा दिखाएगा। तो मैं यहाँ पे गाइस आप लोगों को प्रिपेयर करूंगा कि आप लोग गाइस डिफॉल्ट पे रहे, क्योंकि बड़ा दिखेगा तो आपकी हेल्प हो जाएगी, आप गलती से भी भूल नहीं जाओगे कि सेफ जोन आपको श्रिंक करना है। और जब आप बहुत अच्छा गेम खेल जाओगे एंड आपको पता चल जाएगी सेफ जोन वगैरह के बारे में तो आप सिंप्लीफाइड कर सकते हो, क्योंकि ये छोटा सा रहता है तो आपको ज्यादा डिस्टर्ब नहीं करता सिंप्लीफाइड। तो यहाँ पे मैं आप लोगों को बोलूंगा कि डिफॉल्ट पे ही रहे। और ऑटो पैर ऑटो पैराशूट है जो यहाँ पे ऑन ही रखना है। ऑटो पैराशूट जो आप नीचे आओगे तो आपको ऑटोमेटिकली पैराशूट यहाँ पे खुल जाएगी, तो ये आपको बताने की जरूरत नहीं है, ऑन ही रखना है गाइस। और डैमेज इंडिकेटर जो यहाँ पे गाइस न्यू है एंड क्लासिक है। क्लासिक में आपको जब किसी भी बंदे पे आप फायर करोगे, मान लो कोई बंदा आपके सामने और उस बंदे पे आप गोलियां फायर कर रहे हो, तो गोलियां फायर करते समय उसका जो डैमेज का जो आएगा ना, तो वो आपको रेड रेड दिखाएगा गाइस, ठीक है। डैमेज जब किसी भी बंदे पे मारोगे तो उससे खून ब्लड जो निकलेगा वो यहाँ पे रेड रेड निकलेगा जो आपके क्लासिक में। और न्यू के अंदर जो guys white white and plus बड़ा बड़ा डैमेज दिखाएगा आपका। अगर आप हेडशॉट मारोगे तो इतना बड़ा डैमेज लिख के आएगा, मतलब बहुत ज्यादा बड़ा वाला डैमेज आपको यहाँ पे न्यू के अंदर दिखने वाला है। तो मैं आपको प्रीफर करूंगा गाइस क्लासिक पे रहिए, मेरे को क्लासिक बढ़िया लगता है, आप पे डिपेंड है, आप कोई सा भी रख सकते हो। इसमें आपका गेम का कंट्रोल का मतलब वो कुछ है नहीं कि मतलब आप ये रखोगे तो आपका कुछ होगा। तो गाइस आप इसमें से कोई सा भी रख सकते हो guys. Auto switch gun, auto switch gun का मतलब ये है कि गाइस आपकी जब एमओ खत्म हो जाएगी, तो इसको भी मैं गाइस यहाँ पे ऑन का आप लोगों के लिए बता देता हूँ, ऑन ही रखें। ऑटो स्विच गन का मतलब ये है कि आपकी जब एमओ खत्म हो जाएगा, आपकी गन में मान लीजिए थर्टी एमओ एंड आपने थर्टी एमओ चला दी किसी बंदे पे और थर्टी एमओ खत्म हो गई, अब आपकी गन के अंदर एमओ ही नहीं है, रिलोड किससे लेगी गन, तो आपके तुरंत ही आपकी गन ऑटोमेटिकली, आपको एक्सचेंज करनी नहीं पड़ेगी, ऑटोमेटिक दूसरी गन आपके हाथ में आ जाएगी जादू से गाइस, ठीक है। तो ये आपको यहाँ पे ऑन रखना है जो कि काफी ज्यादा आपकी हेल्पफुल रहेगा। And visual visual effects guys यहाँ पे classic, dark and no blood. तो यहाँ पे गाइस क्लासिक रखो तो आपके अंदर आपको जब कहीं पे भी आपको गोलियां पड़ेगी तो आपके से खून निकलेगा। डार्क रखोगे तो आपको डार्क कलर का खून निकलेगा। एंड नो ब्लड आप लोगों के यहाँ पे मैं गाइस प्रीफर करूंगा क्योंकि इस हिसाब से आपकी बॉडी से ब्लड नहीं निकलेगा। It mean जब आप जोन के अंदर रहोगे, सेफ जोन के मतलब आउटसाइड जहां से आपको डैमेज पड़ेगा सेफ जोन का, तो डैमेज पड़ने से आपके चारों तरफ खून ही खून आप लोगों को दिखता है। जब नो आप इस पे क्लासिक या डार्क किस पे भी रखो तो आपके अगर नो ब्लड रहेगा तो आपको नॉर्मल मैप की तरफ रहे, नॉर्मल मैप की तरह रहेगा, आपके चारों तरफ ब्लड नहीं रहेगा, आपके आ, मतलब ब्लर नहीं होगा, जिसकी वजह से सामने वाला बंदा अगर आप सेफ जोन में फाइट ले रहे हो तो बंदे को आप आराम से मार सकते हो। तो हंड्रेड परसेंट इसको गाइज आप नो ब्लड ही रखिए, जाइए और अपने गेम का ये जो मैंने सेटिंग बताई ये कर, कर रही है गाइस, तो आपकी गेम खेलने में जो काफी ज्यादा यहाँ पे हेल्प हो जाएगी गाइस, ठीक है। तो ये गाइस हमने बात कर लिया आज कंट्रोल्स की, कंट्रोल मैंने पूरे के पूरे अच्छे तरीके से समझा दिया। एंड गाइस सबसे ऊपर वाली एम प्रिसिक्शन ये अगर आपको पूरा जानना है तो मैंने एक फुल वीडियो गाइस बनाई है, जाके चैनल पे चेकआउट कर सकते हो आप लोग। हम्म, और गाइस अब हम थोड़ा चल लेते हैं बेसिक कंट्रोल पे। तो बेसिक कंट्रोल पे आप लोग गाइस यहाँ पे स्मूथ, स्टैंडर्ड एंड अल्ट्रा, अगर आपका डिवाइस बहुत अच्छा है एंड आप आपके अगर फ्रेम डिवाइस अच्छा दे सकता है, बीस अगर आपका थर्टी थाउजेंड प्लस का कोई भी डिवाइस है तो यहाँ पे आपको हर चीज अल्ट्रा रखनी है, ultra very bright high on, ठीक है। हाई रखोगे तो आपको मतलब अच्छे ग्राफिक दिखेंगे, प्लस आपको मतलब हर चीज अच्छे से दिखेगी, जिस वजह से आप बंदों को मार पाओगे, लेग फ्री आपका गेम चलेगा। स्टैंडर्ड पे भी आप खेल सकते हो अगर आपका डिवाइस लो है, स्मूथ आप खेल सकते हो आपका डिवाइस बहुत ज़्यादा लो है तो गाइस, ठीक है। और सेंसिटिविटी मैंने गाइस आप लोगों को मेरी सेंसिटिविटी देख लीजिए, मैंने फुल्ली एक वीडियो बनाया है सेंसिटिविटी के ऊपर, जाके आप लोग देख लीजिए, उसके अंदर मैंने अच्छे तरीके से समझाया कि सेंसिटिविटी किस तरीके से काम करती है। सेंसिटिविटी एक बहुत ज़्यादा जरूरी चीज़ है आप लोगों के लिए कि सेंसिटिविटी आपको अच्छे तरीके से नहीं यूज़ करोगे तो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे नुकसान जो यहाँ पे हो सकते हैं गाइस, ठीक है। तो सेंसिटिविटी को यूज कैसे करना, आप मैंने फुल वीडियो बनाई है तो आप वो वीडियो जाके देख सकते हो गाइस, ठीक है। और साउंड का जो यहाँ पे गाइस म्यूजिक को ऑफ रखिए आप लोग, क्योंकि म्यूजिक को ऑफ रखोगे तो फालतू के आपको साउंड सुनाई नहीं देगी, जिस वजह से आप गेम अच्छे से खेल पाओगे। एंड अदर्स में गाइस ये सब कुछ ऑटोमेटिकली रहता है, तो बाकी आप ऑटो पिकअप में देख लीजिए, मेरा तो सारा ऑन है, स्पेशल इक्विपमेंट इनको मैं खाली ऑफ रखा हूँ। और बाकी आप लोग गाइस जो मेरा सेटिंग मैंने पूरा बता दिया आज इस वीडियो के अंदर, काफ़ी ज़्यादा डिमांड आ रही थी भाई सेटिंग वगैरह बता दो, तो मैंने बता दिया। Okay guys, thank you so much for watching. Only 1200 like का जो है यहाँ पे हम एम करते हैं, प्लीज गाइस 1200 लाइक कर दीजिए। And thank you so much for watching यार, love you all guys, thank you so much, bye bye.